जय हिंद मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 8.1 जो त्रिकोणमिति का ncert बुक 10th class का प्रश्न क्रमांक 5 को इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न को कैसे हम लोग हल करेंगे। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर लेंगे और चैनल को क्या करेंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे। यहाँ सबसे पहले क्या कह रहा है, यदि सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह हो तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। ठीक है, सबसे पहले यहाँ क्या दे दिया, यहाँ हमको दिया कि सेक थीटा बराबर क्या दिया, तेरह बट्टे में बारह। ठीक है, तो यहाँ एक बात आपको बता दे कि एक यहाँ सूत्र हो जाता है, ठीक है, ये सूत्र हो जाता है क्या, और ये ट्रिक है पंडित बर्दी प्रसाद बट्टे हर हर बोल। ठीक है, तो ये पी से परपेंडिकुलर, एच से हाइपोटेनस, बी से बेस, एच से हाइपोटेनस, पी से परपेंडिकुलर, बी से बेस। ठीक है, तो इस तरह से अगर साइन थीटा में अगर हम मात्र हम तीन गो को यहाँ याद रखेंगे, साइन कॉस टैन को याद रखेंगे, इसका ठीक उल्टा सभी का हो जाता है। साइन का उल्टा कॉसेक हो जाता है, कॉस का उल्टा सेक हो जाता है, टैन का उल्टा कॉट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ क्या है, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण, टैन थीटा बराबर लंब बटे आधार, कॉसेक थीटा बराबर कर्ण बटे लंब, सेक थीटा बराबर कर्ण बटे आधार और कॉट थीटा बराबर आधार बटे लंब। तो हमको यहाँ अभी क्वेश्चन में दिया क्या, हमको क्वेश्चन में दिया है सेक थीटा। ठीक है, तो सेक थीटा में क्या हो जाता है, सेक थीटा में क्या हो जाता है, ये हो गया क्या हमको कर्ण का मान हो गया ऊपर वाला, और नीचे क्या हो गया, नीचे वाला हो गया हमको आधार का मान हो गया। क्या हो गया, आधार का मान हो गया इतना। ठीक, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें एक फिगर को ड्रॉ कर लेते हैं, ऐसे एक चित्र को ड्रॉ हम कर लेंगे। ठीक है, यहाँ इस तरह से, ठीक, इस तरह से हम कर लेंगे और यहाँ हम एक लिख लेते हैं मान, जैसे ए बी सी ऐसे लिख लेंगे, यहाँ 90 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, इसमें क्या कहा, कर्ण, इसी को क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है कर्ण, जिसको इंग्लिश में एच कहेंगे, हाइपोटेनस। तो क्या हो गया, यहाँ हमको 13 पता चल गया है। इसके बाद इसको कहा जाएगा आधार, जिसको इंग्लिश में बेस बी, जितना कितना हमको पता है तो 12 पता है, और इसमें क्या नहीं पता है तो हमको लंब पता नहीं है, मतलब परपेंडिकुलर हमको पता नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें पाइथागोरस प्रमेय से चलना है। ठीक है, तो पाइथागोरस प्रमेय से हम निकालेंगे, दिखाएंगे क्या, अब पाइथागोरस ठीक है, पाइथागोरस परिमेय से, ठीक है ना, पाइथागोरस परिमेय से। तो पाइथागोरस परिमेय में हमको निकालना क्या है, लंब निकालना है, मतलब हमको परपेंडिकुलर निकालना है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं क्या, लंब स्क्वायर बराबर, मतलब यहाँ लंब के जगह हम क्या लिखेंगे, ए बी का स्क्वायर। यहाँ हम ऐसे लिख लेते हैं लंब का स्क्वायर बराबर क्या होता है, सूत्र, सूत्र हो जाता है कर्ण का स्क्वायर और माइनस क्या होगा, आधार का स्क्वायर, ठीक है। इसको अगर इंग्लिश में इस तरह से लिख दे तो क्या होगा, ई ए बी का स्क्वायर और बराबर कर्ण क्या हो गया, ए सी का स्क्वायर और माइनस बी सी का ऐसे स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब यहाँ बैठाइए इसको। अब यहाँ पर क्या होगा, ए बी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ ए सी, ए सी कितना है तेरह, तेरह का स्क्वायर और माइनस क्या बारह का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ हम चलेंगे तो फिर लिखेंगे ए बी का स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो ए बी का स्क्वायर बराबर हमको हो गया क्या, तो यहाँ तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर और माइनस बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस। अब हम क्या करेंगे, यहाँ ए बी का स्क्वायर बराबर लिखेंगे क्या, इसको जब घटा देंगे तो यहाँ पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। इसको घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। अब इस तरह से जब आ जाएगा तो यहाँ हम लिखेंगे जब ये ए बी बराबर, ठीक है, तो ये पच्चीस लिखेंगे और स्क्वायर क्या होगा, ये रूट पर आ जाएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा, इसका वर्गमूल पाँच हो जाएगा। तो इस तरह से परपेंडिकुलर हमको कितना पता चल गया, तो पाँच पता चल गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कहा है, अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात निकालना है, ठीक है। तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय, आपको हम बता दें निष्पत्तियां कितना होता है, तो छः होता है। कौन कौन होता है, तो सबसे पहले हम लिखते हैं यहाँ साइन थीटा, ठीक है। दूसरा क्या होगा, दूसरा होता है कॉस थीटा, ठीक है। तीसरा क्या होता है, तीसरा होता है टेन थीटा, ठीक है। और चौथा क्या हो जाएगा, चौथा हो जाएगा कॉसेक, ठीक है, चौथा हो जाएगा कॉसेक थीटा। और पांचवा होता है यहाँ एक होता है सेक थीटा, ठीक है। तो सेक थीटा हमको क्वेश्चन ही दिया है, तो इसके अलावा क्या है यहाँ बच गया, तो बच गया यहाँ हमको कॉट थीटा। तो यहाँ सभी का हम मान लिख लेंगे। अब देखिए इसी के अनुसार हम लिख लेंगे, सभी का मान लिख लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए इसको जब लिखेंगे तो क्या होगा, साइन का लंब बटे कर्ण, तो लंब अब बटे में कर्ण, ठीक है, मतलब पी अब बटे क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। इसे कॉस का क्या होगा, आधार अब बटे क्या होगा, कर्ण, जिसको बी बटे हम एच लिख लेंगे। टेन का क्या होगा, लंब बटे आधार होता है, मतलब पी और बटे बी हो जाएगा, कॉसेक का क्या, कॉसेक का हो जाता है कर्ण और बट्टे क्या हो जाता है लंब, मतलब एच और बट्टे क्या हो जाएगा पी। कॉट का क्या होता है आधार और बट्टे में लंब होता है, मतलब क्या हो गया बी और बट्टे पी हो जाएगा। तो इस तरह से ये सारा हो गया और यहाँ हम सभी का मान हम आसानी से हम क्या करते हैं तो लिख लेते हैं, क्योंकि देखिए अब हमको कर्ण मतलब एच कितना पता है तेरह पता है, आधार मतलब बेस कितना पता है बारह और लंब कितना पता है पाँच। तो इस तरह से अब क्या करेंगे हम यहाँ पर आसानी से इसको बैठा लेते हैं सभी का मान। तो हमको लंब कितना पता है, लंब हमको पाँच निकल गया और कर्ण कितना है तेरह, एक आंसर ये हो गया। इस तरह से दूसरा का आधार, आधार कितना है बारह और कर्ण कितना है तेरह, तो एक आंसर ये हो गया। टेन वाला में तीसरा नंबर में क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर मतलब लंब, लंब कितना पता है हमको पाँच और बेस कितना है बारह, इस तरह से ये आंसर हो गया। कॉसेक कर्ण मतलब एच, एच कितना पता है तेरह और लंब कितना पता है तो पाँच, इसका आंसर ये हो गया। इस तरह से फिर कॉट में बेस बारह पता है और लंब कितना पता है पाँच, तो ये आंसर हो गया। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लग गया होगा तो एक लाइक कर लेंगे और चैनल को क्या करेंगे तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर लेंगे।